अब बॉल्टेज मुल्टिप्लायर्स के बारे में देखिए अभी तक अपन क्या जानते हैं अपन जानते हैं कि हम डायोड की मदद से रेक्टिफायर सर्कुट बना सकते हैं अब देखिए पर अपन को क्या चाहिए होता है अपन को चाहिए होता है कहीं जैसे कि आपका मोबाइल का चार्जर है और कुछ अप्लिकेशन में आपको केवल डीसी चाहिए रहता है डायरेक्ट करेंट अपन चाहिए टायरेक्ट करेंट तो उसके लिए क्या अपनने इस्तमाल किया डायोड सरकुट डायोड सरकुट से क्या हुआ अपनने डीसी को अलटरेटिंग करेंट को डीसी में कंवर्ट कर दिया DC में convert कर दिया और जो यह ripple है आपके ripple है जो DC से deviation है उसको अपने दूर किया क्यों DC बनाया filter circuit के मदद से filter circuit कौन कौन से होते हैं एक तो आपका हो गया capacitor filter एक आपका हो गया inductor filter और एक आपने पढ़ा होगा Pai filter जिस अब आपको पहले पढ़ा चुके हैं आप वीडियो में जाके नोट में जाके देख़्क्ते हैं तीसरे था आपका Pai filter Pai filter Pai में दोनों आ जाते है इंडेकटर कैपसिटर दोनों अब इसकी मदद से अपनने क्या किया जो Pulsating DC मिल रहा था Pulsating DC को Convert कर दिया Pure Constant DC में Constant DC में ठीक है बच्चो अब क्या हुआ अब अपन को DC VoltaGE को Multiply करना है Multiply करना है आपको voltage level बढ़ाना है, जैसे कि अगर AC की बात करें तो transformer होता है, transformer क्या करेगा, step up करेगा या step down करेगा, वो AC voltage को step up करेगा, step down करेगा, AC voltage को, पस जब DC की बात आती है, तो अपन voltage multiplier circuit का इस्तमाल करते हैं, जैसे कि अगर आपको high voltage DC की बात करें तो अपन power diode की मदद से voltage multiplier circuit बनाते हैं, अगर low voltage की बात करें तो signal diode की मदद से voltage multiplier circuit बनाते हैं, तो उसके लिए क्या करते हैं? उसके लिए बचछो कैपैसिटर बेसिक कंपोनेंट है आपके कैपैसिटर और डायोड इन दो कंपोनेंट के क्या की मदश से अपन वेञिटेज मल्टिप्लार टिर्कrüिट बना देते हैं विद्त में main basic concept क्या है basic concept यहंवचों की AC के हर cycle में AC current के हर cycle में हपने क्या करते है निए capacitors जो series में एक तरी pH से हो जाते है capacitors को चार्ज करते है capacitors को चार्ज करते है capacitors क करते है मानों ने जा फरस्ट हाफבר साइकर में यह वाला कैपिसिटर चार्ज हो गया और इस तरह से सर्किट डिजाइन करेंगे डाइवोड को इस तरह से एरेंज करेंगे कि दूसरे साइक्ल में दूसरे साइक्ल में निगेटिव होई साइक्ल में दूसरा कैपिसिटर चार्ज हो जाएगा दूसरा कैपिसिटर चार्ज हो जाएगा और ultimately complete cycle के बाद आपको किसी point circuit के किसी कहीं दो point के बीच में जितना आपने voltage apply किया है AC voltage का maximum value का double आपको मिल जाएगा output पे ठीक है बच्चो चलिए अब circuit के बारे में थोड़ा देखते हैं देखिए जैसा कि बच्चो इस circuit में दिखा रहा है यह आपका half wave voltage doubler circuit है देखिए इसमें arrangement क्या है arrangement में आपका एक vsac source है vsac source supply और दो diode और दो capacitor इस्तमाल किये हैं इस circuit में इसका arrangement इस तरह है कि first half cycle में आपका यह वाला circuit on होगा on होगा मतलब यह diode जो है यह on होगी conduct करेगी second half cycle में यह diode conduct करेगी ठीक है बच्चों second half cycle में यह diode conduct करेगी और यह off हो जाएगी तो ultimately आपको voltage कितना मिल जाएगा voltage मिल जाएगा आपको lower chair cross 2V 2V मिल जाएगा कैसे मिलेगा वो एक एक करके देखते हैं तो बच्चों basic circuit समझ में आ गया एक बार आपको language पढ़के समझा देते हैं language ज़रूरी है exam में लिखना half wave voltage doubler consist of two diodes and two construction बता रहे हैं बच्चों पहले इसका circuit का construction कैसा है the half wave voltage doubler consist of two diodes and two capacitors connected in a manner as shown in figure it will show it will show that if the peak input AC voltage is V SP the DC output voltage will be 2V SP provided the diodes are ideal the basic idea in the voltage will multiply to charge these capacitors to the peak input AC voltage and to arrange the capacitors so that their stored voltages will add तो बच्चों दिखाया गया था क्या है इसमें basic phenomena जैसे कि आपको बताये गया था इसमें capacitor basic funda है capacitor को charge करने का हर cycle में और इस तरह से charge करने का कि finally जब आप output ले तो उसके across आपको voltage मिलेगा circuit action क्या है अब बच्चों बात करेंगे circuit कैसे काम करता है circuit कैसे काम करता है इसको अगर आप एक बार में देखेंगे तो confused हो जाएंगे इसलिए आप part by part एसी के एक cycle में क्या होगा दूसरे cycle में क्या होगा वैसे देखेंगे हैं एक एक करके ठीक है बच्चों अब इस्टार्ट करते हैं तो ये रही बच्चो सप्लाई अब जब सप्लाई का माल लेते हैं positive half cycle आता है positive half cycle आता है तो क्या होता है negative चलिए पहले negative से ही चालू करते हैं क्योंकि negative half cycle में बच्चों अगर पहले अपन लेते हैं reason ये है क्योंकि हम चाहते हैं कि पहला circuit से starting हो second half cycle में दूसरा circuit आएगा तो पहले negative half cycle से start करते हैं तो मानते हैं पहले negative half cycle negative half cycle में क्या होगा बच्चों polarity जैसे की इसमें दिखाई गई है circuit मे polarity आपकी ये रहेगी source की source की polarity ये रहेगी तो देखते हैं कौन कौन सी डायोट आपकी short circuit हो जाती है तो capacitor जब starting में open circuit last में short circuit की तरह काम करता है तो देखते हैं कौन कौन सी डायोट चुकि P का positive connect है और N का negative connect है capacitor को short करके देख लेंगे तो इससे ये diode D1 on हो जाएगी और diode D को देखते हैं डायोट D में अगर आप short करते हैं तो positive plate से डायोट के negative source का negative voltage connected है और negative plate से positive connected तो short short हो गया बच्चों ये कि आपकी D2 diode off होगी D1 on होगी D2 off होगी अब क्या होगा अब जवाब की D1 on होगी तो होगा क्या D1 on है D2 off है तो बच्चों इसको दिखाने के लिए एडिसेंट बगल वाले circuit में दिखाने के लिए अपन on जो होगी है उसको short circuit कर देंगे जो on है उसको short circuit कर देंगे जो off है उसको open circuit कर देंगे जो off है उसको open circuit कर देंगे ठीक है बच्चों देखेंगे जो on है उसको short circuit कर दिया जो off है उसको open circuit कर दिया दिख रहा है बच्चों यहां पे अब देखिए होगा क्या इस capacitor में फर्स्ट जब negative half cycle है तो इसमें कोई charge नहीं रहेगा starting कैसे होगी यह वाला capacitor आपका minus plus Vs minus plus Vs से charge हो जाएगा ठीक है बच्चों minus plus Vs से charge हो जाएगा capacitor आपका charge है C1 Vs से अब बात करते हैं बच्चों second half cycle में क्या होगा second half की बात करते हैं second half में क्या होगा second half में battery की polarity कुछ इस तरह होगी battery की polarity कुछ इस तरह होगी plus minus तो अब हुआ क्या capacitor short करके देख लिए क्योंकि short नहीं करेंगे plus minus plus Vs पीक पे charge है तो voltage add हो जाएगा minus plus minus plus यह two Vs का voltage two Vs पीक का voltage लगेगा तो plus से आपका negative rate connected है और minus से positive rate connected है तो आपकी यह D1 diode off हो जाएगी D1 off हो जाएगी बच्चों अब दूसरे डायोड D2 को देखते हैं चेक करते हैं आप देखेंगे minus plus minus plus two Vs two Vs two Vs two Vs किसी के cross apply हो रहा है plus वाला D2 पे connected है plus से और minus वाला connected है minus पे तो आपका D2 के across plus two Vs connected है plus two Vs connected है तो अब क्या होगा यह short circuit हो जाएगा यह short circuit हो जाएगा और यह आपका open circuit हो जाएगा यह आपका open circuit हो जाएगा ठीक है बच्चों जब यह short circuit हो गया तो कितना voltage हो गया plus minus Vs plus minus Vs two Vs आपका connected हो गया है किसके across connected है capacitor C2K across capacitor C2K across two Vs आपका connect हो गया तो capacitor को यह two is two Vs voltage से charge हो जाएगा यह capacitor C2 plus minus two Vs voltage से charge हो जाएगा अब जब next third cycle आएगा next negative half cycle आएगा तो बच्चों क्या होगा यह डायोड फिर से D2 आपका जैसे कि पहले देखा था आपने D2 off हो जाएगा और D1 आपका on हो जाएगा 3th half cycle में देखेंगे क्या होगा 3rd half cycle में ऐसा हो जाएगा ठीक है बच्चों यह 3rd half cycle में यह चाएगा और यह कयोंतने चार्ज हुग तर आपका चार्ज ता। वी एस आपका स्रूमत मुथा चयंदो से चार्ज तर चार्ज तक चर्ज हो गया . ठीक है वापक्षो क्योंकि यह सर्क्एट आपका अलग हो गया है ये सार्किट अलग ہو गया है क्योंकि ये डी टू डायोड है आपकी ये ओपन हो गई है थार्ड निगेटिव हाफ साइकल में तब क्या होगा ये जो टू इस से चार्ज था तू इस से चार्ज था ये कैपसिटर डिस्चार्ज होगा ये कैपसिटर डिस्चार्ज होगा लोड रेजिस्टेंस में ठ तो ऐसे ही हर साइकल में हर एक एक complete साइकल में 2 WS WVS add WS WS करकर 2 WS WVS add होगा और हाफ साइकल में एक हाफ साइकल में डिस्चार्ड होगा चार्ज होगा डिस्चार्ज होगा तो बच्चों जो आरल के एक्रॉस आपको मिल जाएगा अगर आपने कैपसिटर बहुत चार्ज डिस्चार्ज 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 ऐसा कुछ वेब फॉर्म मिलेगा आरल के एक्रॉस अगर कैपसिटर बहुत जादा है कि आपका कैपसिटर जो आउटपुट कैपसिटर सी टू है उसके एक्रोस अल्टीमेटली टू वी एस से वो चार्ज हो जाता है हर साइकिल पे ठीक है बच्चों ठीक है तो इसमें एक पॉइंट यह इंपॉर्टेंट है कि आपकी सी वन और सी टू की जो रेटिंग होगी उस और कैपसिटर जब आपको पढ़ाया गया होगा फर्स समिस्टर में तो फिर आपको बताया गया होगा क्यू इस डायगी प्रपोर्शनल टू वी जितना आप वोल्टेज रखेंगे जितना ज्यादा आपको वोल्टेज टेटिंग चाहिए कैपसिटर की उतना ज्यादा उस तो यह रहा वोल्टेज मुल्टिप्लायर सर्किट ले नेक्स टॉपिक करकी क्लास में पुढ़ाये जाएगा ठीक है बच्चों